हेलो एवरीवन, तो बहुत सारे स्टूडेंट की एक इनको मतलब इंक्वायरी आ रही थी कंसिस्टेंटली कि सर बीएमएस का कॉलेज है, जैसे गवर्नमेंट है, प्राइवेट है, बीएचएमएस का है या बीयूएमएस का है, तो उसमें सर कुछ बॉन्ड कंडीशन होती है। जैसे मेरी इस बार साढ़े पाँच सौ नीट में है, अगर हमको नेक्स्ट ईयर नीट देना है तो सर हम कॉलेज हम चाह रहे हैं कि हमारा बैकअप में बना भी रहे और हम ये भी चाह रहे हैं कि कॉलेज को हम मतलब अभी बनाए रखें और हम नेक्स्ट ईयर जैसे हमको गवर्नमेंट वा, वाला नंबर आ जाए हमारा, हम छोड़ दें उसको। लास्ट ईयर हमारे 650 मतलब नेक्स्ट ईयर हमारे 650 आ जाए तो हम इस ईयर वाला जो कॉलेज है वो लीव कर दें। बट सर उसमें कुछ बॉन्ड कंडीशन होती है, पेनल्टी होती है, एनओसी नहीं मिलती है। तो इस तरह से ढेरों सवाल हैं आप सभी के, तो एक बार देख लेते हैं क्या क्या होता है। अभी हालांकि डबल ए ट्रिपल सी में जिस लिंक से या जिस बटन से जाके हम लोग चेकआउट करते हैं वहाँ पे बॉन्ड कंडीशन अभी नहीं आ रही है, उसको डिसेबल कर दिया गया है। जो नई अपडेटेड जो लिस्ट है कॉलेज की वो वहाँ पे अपडेट नहीं की गई है, वो बहुत ही जल्द आ जाएगी। आपको क्या करना है, double A triple C dot G O V dot in पे जाना है, यहाँ पे साइट पे दिख भी रहा होगा और वहाँ पर एक सेक्शन दिया होगा इंस्टीट्यूट पार्टिसिपेटिंग लिस्ट, आप उस पर क्लिक करेंगे, है ना, उस पर क्लिक करते ही आपके सारे कॉलेज आ जाएंगे ओपन होके। आप कोई भी एक कॉलेज सेलेक्ट करेंगे, फिर एक ऑप्शन होगा व्यू और एक बॉन्ड होगा, वहां पर एक पीडीएफ ओपन हो जाती है। तो इस तरह से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं और उस पीडीएफ में डिटेल में लिखा होता है। ये तो एक पहला तरीका होगा कि आप डबल ए ट्रिपल सी से चेकआउट कर सकते हो। दूसरा तरीका, आप जिस भी कॉलेज को चेक करना है कि उसकी क्या बॉन्ड कंडीशन है, वहां की या तो आप स्टेट अथॉरिटी काउंसलिंग है या तो आप उसके वेबसाइट पे मिल जाएंगे, अदरवाइज आपको उसी कॉलेज की वेबसाइट पे भी डेटा मिल जाएगा। बट अभी जो सेंट्रलाइज्ड जो हमारा काउंसलिंग है, डबल ए ट्रिपल सी है, ऑल इंडिया कोटा 15% की काउंसलिंग है, इस काउंसलिंग में आपको सारे कॉलेज मिल जाएंगे, वो गवर्नमेंट हो या गवर्नमेंट एडेड हो या सेंट्रल इंस्टीट्यूट हो या नेशनल इंस्टीट्यूशंस हो। तो यहाँ पर different college having different bond status, ये इसलिए अलग अलग होते हैं क्योंकि आ, कुछ कॉलेज हमारे सेंट्रल के अंडर आते हैं, कुछ कॉलेज हमारे आते हैं स्टेट अथॉरिटीज के अंदर। अब डिफरेंट स्टेट के पास में डिफरेंट डिफरेंट अपनी गवर्निंग बॉडीज हैं, उनका अलग अलग रूलिंग गाइडलाइंस हैं, उनके अलग अलग टर्म्स एंड कंडीशन है, अलग अलग फीस स्ट्रक्चर है। जैसे यूपी के अंदर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है, आप गुजरात चले जाओ या कुछ ऐसे भी कॉलेज जिसमें पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये फीस है, इतनी भी कम है। और आ, कुछ कॉलेज ऐसे हैं जैसे मध्य मतलब कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पर मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो वन लाख रुपीज पर ईयर का फीस स्ट्रक्चर है, अस्सी नब्बे हजार रुपए है, जबकि गवर्नमेंट है मतलब सरकारी के नाम पे एक तरह से जुमला कह सकते हो आप जिसको मतलब। और वहीं छत्तीसगढ़ देखो तो एक लाख अट्ठाईस हजार, एक लाख चालीस हजार रुपए पर ईयर का फीस स्ट्रक्चर है जो कि प्राइवेट है। तो यहाँ पर हम जितनी भी बात कर रहे हैं सारा गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट की बॉन्ड कंडीशन देख सकते हैं। सर प्राइवेट की बॉन्ड कंडीशन का क्या चक्कर है? तो मैं बोलूंगा यार कि अगर आपको ड्रॉप करना है, है ना, अगर आपको ड्रॉप करना है तो आप प्राइवेट कॉलेज मत ऑप्ट करो, कोई फायदा नहीं ऑप्ट करने का। अगर ऑप्ट कर रहे हो तो बॉन्ड से एक बच निकलने का मेरे पास में एक तरीका है, वो आप हमारी टीम से पूछ सकते हो।
इन जनरल वे पे कॉलेज क्या करता है कि एफिडेविट पे आपसे सारा साइन करा लेगा कि जितनी साढ़े चार साल की फीस होगी वो आपको पे करनी पड़ेगी। इसलिए बच के रहना, ये मत सोचना कि हमने प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लिया और हम निकल जाएंगे, तो नहीं यार, वो पूरा आपके एफिडेविट में पूरा डॉक्यूमेंट्स लीगली रेडी करा लेते हैं ताकि हम कभी भी आपको क्लेम कर पाएं। और इस चीज के लिए जब गवर्नमेंट कॉलेज में है बॉन्ड तो then private of course bond condition रखेगा, अदरवाइज वो चार साल तक सीट खाली रहती है। ऐसे अगर बॉन्ड फ्री अगर हर स्टेट में हो जाएगा तो दिक्कत आ जाती है। जैसे उत्तर प्रदेश में हम बात करें तो यूपी के अंदर बॉन्ड फ्री है, कोई भी बॉन्ड कंडीशन नहीं है, आपको बहुत ईजिली वे में एनओसी मिल जाती है। कॉलेज एडमिशन होने के बाद में आपके डॉक्यूमेंट्स वहां पर सबमिट हो जाते हैं कॉलेज में। तो एनओसी का मतलब यही है कि जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको वापस कर दिए जाएंगे तब जब आपके पास कोई अलॉटमेंट लेटर या नीट स्कोर कार्ड या उसकी जेन्युइन फॉर्मेलिटीज आपकी चल रही होंगी नेक्स्ट ईयर के लिए। वो लोग अपने लेवल पर क्रॉस वेरीफाई करते हैं इस चीज़ को, फिर आपको डॉक्यूमेंट्स वापस कर देते हैं। अब ये तो एक पहली समस्या थी जिससे हमको बच के निकलने का था। कुछ जगह एनओसी मिल जाती, कुछ जगह नहीं भी मिलती है। अब सर्विस बॉन्ड होता है या तो कुछ ना कुछ पेनल्टी होगी। अब पेनल्टी में क्या आ जाता है, 4.5 ईयर की जितनी भी फीस होगी वो आपको पे करना पड़ेगा। एमबीबीएस में तो 10-10 लाख रुपए होती गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर भी, तो इसलिए ध्यान से। अब यहाँ पर अगर साढ़े मतलब दो लाख रुपए, तीन लाख रुपए, ये मतलब इन जनरल वे पे पेनल्टी का रहता है। बॉन्ड कंडीशन क्या है? बॉन्ड कंडीशन ये होती है कि भाई मतलब सर्विस बॉन्ड क्या है कि आपको कुछ ईयर जॉब करनी पड़ेगी जिस कॉलेज से आप पास करोगे उसके नियर अबाउट लोकेशन पे। वीडियो आज की यहीं तक, और इसी तरीके से वीडियोज पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करो। कुछ डाउट क्वेरीज हैं तो आप हमारी टीम को कनेक्ट करो, वो आपको हेल्प करेंगे। और मैंने आपको बताया ना कि प्राइवेट कॉलेज से कैसे बच के निकलने का क्या तरीका है, तो वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।